अगर हमारी चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है आपने तो अभी करें और उसके साथ नोटिफिकेशन बेल पर भी आप एक पर टैप कर दीजिए ताकि तभी मैं वीडियो सब्लोड करता हूं तो आपको नोटिफाइब होता जाएगा और सब गाइस कैसे है आप सभी तैसे कि आपको बता है बहुत सरे इंपोर्टेंट मोबेल टिप्स और ट्रिक्स वीडियोस बना रहा हूं इस चैनल पर अगर आप नहीं है तो सब्सक्राइब करना ना भूले दिखें यहां पर है वीवो वी लवन प्रो तो वीवो वी लवन टिप यहां पर जैसे कि देख सकते हैं कुछ भी नई पर लाता हूं फ्रेम में तो इसे चेंज हो जाता है फ्रेमिंग आप लेंस ही नहीं कोई भी अपना सब्जेक्ट को वो ले सकते हैं मेरे पास एक लेंस था तो मैंने आपको दिखाने के लिए एक्जांपल के लिए यह उसकी प्रोड़क्ट है न यह चीज है तो इस प्रोड़क्ट को आप केसे चैप्चर कर सकते हैं वी वी वीलावन प्रो में तो बहुत यह आच्छान इमेजस आता है तो जनरली क्यामरा को ओपन करके क्लिक करेंगे तो ऐसे आमेजस आता है अफ कोर्स यह Черे Пока कि लेने के लिए नहीं ऐसे चीज के लिए भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं अभी देखिए पोर्ट्रेट बोके यूज करते ही आपको थोड़ा डिस्टेंस में रहना है ठीक से अच्छा इमेज शार्प इमेज आने के लिए एक पोर्ट्रेट बोके में बहुत ही अच्छा ग्लो रेडियन्स आता है क्योंकि वो पोर्ट्रेट समझ कर आपको बहुत ही अच्छा ग्लो एंड साफ्ट वाला फिलिंग देता है एक अलग ही फिलिंग आता है प्रोड़क्ट शाट्स के लिए तो ऐसे मैं यूजली कैप्चर करता हूँ कोई भी प्रोड़क्ट शाट्स आप म मोबैल पकड़ना है तो पकड़ने के बाद जस्ट आप कैप्चर कीजिएगा एंड यहां पर देखिए कितना बढ़िया इमेज आता है प्रीवेस इमेज यह था इसमें देखिए कुछ इंटरस्टिंग ज्यादा नहीं लगता है क्योंकि यह सारा चीज दिख रहा है लेकि आपको पिकले एक दिखाने के लिए कि कैसे में प्रोडेक्ट शॉट्स लेता हूँ यह वाला देखिए सेटिंग्स में बिल्कुल शार्प इमेज़ेस ऑन और पीवो वी 11 प्रो यह तो मोबैल में लिया हो ना कोई DSLR कैमरा नहीं तो कितने सारे अच्छे फ्रेमिंग्स कित इंस्टाग्राम पर शेर करें तो देखें पोल्ट्रेट बुके है यहाँ पर सेटिंग्स में और जहां पर चाहिए आप रीफोकस कर सकते हैं इस नंबर को जितना कम करेंगे उतना बैक्डरून ब्लर होगा जितना आप ज्यादा करेंगे इस नंबर को उतना शार्प आप तो बहुत ही बड़िया फीचर देते है वीवो वी 11 प्रो में आपको कंट्रोल करने के लिए तो अगर मैं ऐसे लेता हूँ तो और भी बैक्डरोंड को ब्लर कर दिया भी देखें सो ब्यूटिफुल इमेज जस्ट एक सब्जेक्ट एक उब्जेक्ट लेंस का इतना आप अच्छा कैप्चर कर सकते है भी वी 11 प्रो में अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए इस वीडियो को शेर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि वो भी देखें और अच्छा अच्छा पिक्चर्स कैप्चर करें तो मिलता हूँ अगले वीडियो में ऐसे ही वीडियो देखने के लिए बने रहे करेंर आप但 वीडियो काờ刷 अच्छाने क dyson ôगर आपको बाहे अच्छाने क Kr apex और व gonna भीड्रिक्व़ साथ हमें अगले कू अच्छाने के लिए अच्स करें लो सब्सक्को को शेरे हैं आपको करें वेक्चर में आपको के लिकीजिए अड़ साथ ह में थाख साथ हमें देन